नमस्कार दोस्तों, Digital Seva Gujarat चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि mantra device में सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर का इश्यू है, इसके लिए डिवाइस को mantra कंपनी में कैसे भेजें और किस तरह से डिवाइस का ट्रैकिंग करें और कितने दिनों में डिवाइस रिपेयर होके हमारे घर पे आ जाएगा, ये सब देखेंगे। तो वीडियो को ज़रा भी स्किप ना करें और शांति से देखें। इसके लिए मैं सबसे पहले अपने कंप्यूटर या लैपटॉप के ब्राउज़र में गूगल को ओपन कर लेना है और गूगल में हमें Mantra RMA Request search करना है। और सर्च करते ही सबसे पहले फर्स्ट लिंक आ जाएगी RMA Request की, तो हमें RMA Request वाली लिंक पे क्लिक कर लेना है। और इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने ओपन होके आ जाएगा। हमें साइड में दिए स्क्रॉल बार पर क्लिक करके स्क्रॉल करना है और नीचे एक्सेप्ट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही इस तरह की हमें कॉन्टैक्ट डिटेल फिलअप करनी है। इसमें हमें पहले अपना मोबाइल नंबर देना है जिसमें ओटीपी आएगा। उसके बाद कंपनी नेम यानी अपनी शॉप का नेम हम यहाँ पे दे सकते हैं। फिर यहाँ कॉन्टैक्ट पर्सन नेम में हमें अपना पूरा नाम लिखना है, क्योंकि हमारे बताए गए नाम और पते पे ही ये कुरियर आएगा। ईमेल एड्रेस, इस ईमेल एड्रेस पर हम सारी ट्रैकिंग करेंगे, पैसा देना और डिवाइस कहाँ तक पहुँचा, तो ईमेल भी सही देना है। कंट्री ऑटोमेटिक सिलेक्टेड होती है। हमें यहाँ पे अपना स्टेट सिलेक्ट करना है कि हम कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं। अपना स्टेट सिलेक्ट करने के बाद सिटी का ऑप्शन आता है। सिटी में हम हमें अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना होता है। डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करने के बाद हमें अपनी सिटी या गांव का पिन कोड दर्ज करना है। पिन कोड के बाद पोस्टल एड्रेस, क्योंकि ये कुरियर हमें पोस्ट के द्वारा आएगा तो पूरा पता लिखना है। यहाँ पे जो भी सारा आपका पूरा एड्रेस है वो दर्ज करें। पूरा एड्रेस लिखने के बाद हमें ऐड के बटन पर क्लिक करना है और स्क्रॉल को नीचे करना है।
यहाँ पे ऐड न्यू का बटन है, वहीं पर क्लिक करने से पहले हम देखेंगे फॉर्म भरने के बाद ओटीपी हमारे मोबाइल नंबर या ईमेल पे भी आएगा। तो हमने mfs 100 device को सिलेक्ट कर लिया है, हमारे पास mfs 100 device की इश्यू है। फिर हम यहाँ पे नीचे ऐड न्यू बटन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे हमें ऐड डिवाइस की डिटेल देनी है। इसमें प्रोडक्ट में हमारे पास कौन सा डिवाइस है, mantra 100 है, मॉड्यूल है, ओटीजी है, सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद प्रॉब्लम टाइप में डिवाइस में किस तरह की प्रॉब्लम है वो सिलेक्ट करनी है। यहाँ पे सारे इश्यूज कवर हो चुके हैं, लेकिन कोई एक्स्ट्रा इश्यू है तो अदर भी सिलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पे जो अभी डिवाइस पे कोई इश्यू है इस प्रकार का, डिवाइस नॉट कनेक्टेड का, तो वो सिलेक्ट कर रहे हैं। ऊपर डिवाइस का सीरियल नंबर लिखना है जो डिवाइस के पीछे होता है, वो यहाँ पे हम नंबर दर्ज कर लेंगे। उसके बाद नीचे प्रॉब्लम डिस्क्रिप्शन में प्रॉब्लम हमने जो सिलेक्ट किया है वो यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं कि किस प्रकार का इश्यू हमारे डिवाइस में है। यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि क्या कर, क्या इश्यू होता है। यहाँ हम लिख सकते हैं कि किस तरह का प्रॉब्लम डिवाइस में है। उसके बाद ऐड बटन पर क्लिक कर दें। इस तरह से हमारा डिवाइस ऐड हो गया। इस तरह से आपके पास दो तीन डिवाइस है, उसको भी आप ऐड कर सकते हैं। अब नीचे कौन सी ब्रांच आपकी नियरेस्ट है, उसमें आपको एक ही ब्रांच है, मेन ब्रांच अहमदाबाद, उसको सिलेक्ट कर लेना है और साइड में दिया गया कैप्चा कोड दर्ज करना है। कैप्चा कोड दर्ज करने के बाद सेव रिक्वेस्ट पर क्लिक कर दे। सेव रिक्वेस्ट पर क्लिक कर दे। आपके मोबाइल में एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आपको सबमिट कर देना है। ओटीपी सबमिट करने के बाद इस तरह की पीडीएफ आपके सामने जनरेट होगी, जिसे हम RMA Request कहेंगे। उसमें लेफ्ट साइड mantra कंपनी का एड्रेस है और राइट साइड आपका एड्रेस है जहाँ पे ये रिपेयर होके वापस आएगा। तो आपको एक बॉक्स लेना है, उसमें mantra device रख देना है और उसमें ये एक प्रिंट निकाल के ये ए फोर साइज़ की प्रिंट उसमें रख देनी है। बॉक्स को कवर कर लेना है और उस पर ये left side Mantra Softech India private limited का जो एड्रेस है वो चिपका देना है और कोई भी कुरियर से आपको ये कुरियर कर देना है। ये कुरियर करने के बाद जैसे ही mantra कंपनी में ये डिवाइस पहुंचेगा, आपको एक कंफर्मेशन मिल जाएगा कि डिवाइस यहाँ पे पहुँच गया है। फिर अपना आप ईमेल रेगुलर चेक करते रहिएगा, क्योंकि ईमेल में सारी रिक्वेस्ट आएगी कि आपका डिवाइस वारंटी में है या नहीं है, इसमें किस प्रकार का इश्यू है, किस डिपार्टमेंट में ये आगे फॉरवर्ड रिपेयर के लिए भेजा गया है, और जिस तरह से स्टेप बाय स्टेप रिपेयरिंग का प्रोसेस होगा, सारी नोटिफिकेशन आपके ईमेल में रेगुलर आती रहेगी। अगर आपका डिवाइस वारंटी में है तो कोई दिक्कत नहीं, अगर वारंटी में नहीं है तो नॉमिनल चार्जेस में ही ये रिपेयर हो जाएगा और जितना चार्ज आपको पे करना है वो भी आपके ईमेल में आ जाएगा और ईमेल में लिंक भी होगी, वो लिंक पे क्लिक करके आप पेमेंट कर सकते हैं। जैसे ही पेमेंट करेंगे दूसरे दिन या तीसरे दिन आपका डिवाइस वहाँ से स्पीड पोस्ट में से डिस्पैच हो जाएगा और आपने जो एड्रेस लिखा है वहीं पे आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट में ज़रूर लिखिएगा और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमारे Digital Seva Gujarat चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।